Hello friend, SP education में आपका हार्दिक स्वागत है। आज की क्लास में हम लोग एक नई क्लास को करने वाले हैं, बिजनेस स्टडी। जैसे मैंने आप लोगों से वादा किया था कि हम लोग जल्द से जल्द बिजनेस स्टडी की क्लास को करने वाले हैं। अब आप लोग देख रहे होंगे कि मैंने अब की बार जो लिखा हुआ है कोई स्पेशल एग्ज़ाम को मतलब कि हमने टारगेट नहीं किया है, ठीक है। हम लोगों का पूरा टारगेट है, एक सेकेंड, हम लोगों का जो टारगेट रहने वाला है वो पूरे जो कॉमर्स से रिलेटेड जो क्वेश्चन आते हैं उनसे है, ठीक है। जैसे कि tgt में अभी बिजनेस स्टडी के क्वेश्चन आते हैं, pgt में अभी क्वेश्चन आते हैं बिजनेस स्टडी के, bihar stet जो मैंने आप लोगों को बताया हुआ है और इकोनॉमिक्स की क्लास उसमें चल रही है आप लोगों की। अब चाहे इकोनॉमिक्स की बात करें, चाहे बिजनेस स्टडी की बात करें, चाहे accountancy की बात करें, सभी जगह वही पोर्शन पूछा जाएगा। इंटर का और ग्रेजु सॉरी ग्रेजुएशन लेवल का भी पूछा जा सकता है थोड़ा थोड़ा, और इंटर का भी पूछा जाता है, और कुछ मतलब कि फर्स्ट ईयर का भी पूछा जाता है। bihar stet की बात करें, mp high school tet की बात करें, उस पर भी यही यही सिलेबस है। और अदर एग्ज़ाम, अदर स्टेट के एग्ज़ाम जैसे कि उत्तराखंड है, पंजाब है या फिर कोई और, तो हम लोग चाहे jharkhand pgt की बात करें, उसमें भी यही जो चीज़ें हैं बिजनेस स्टडी में यही पूछी जाएंगी। तो बिजनेस स्टडी में हम लोग करते क्या हैं, बिजनेस स्टडी में हम लोगों से सबसे ज़्यादा पोर्शन जो पूछे जाते हैं वो इलेवेंथ की किताब से, क्लास इलेवेंथ और क्लास जो है वो ट्वेल्थ की किताब से, बिजनेस स्टडी की जो बुक होती है उससे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। सिक्सटी परसेंट सिलेबस हम लोगों का यहीं से होता है, और जो कुछ क्वेश्चन रह जाते हैं जो उनको हम लोग अदर से अदर मतलब कि वहाँ से उठाएंगे। और प्रीवियस ईयर की भी बात करेंगे हम लोग, चाहे किसी की भी बात करो, चाहे यूपी tgt की बात करो, यूपी tgt या फिर यूपी pgt की बात करें, चाहे bihar stet की बात करें, चाहे एमपी की बात करें, चाहे झारखंड की बात करें, तो हम लोग वही वही क्वेश्चन बार बार आते हैं जो हम लोगों को इसी से संबंधित होते हैं, ठीक है। तो हम लोग उनको भी देखेंगे साथ ही साथ में। तो आज हम लोग करने क्या वाले हैं, तो हम लोग सबसे पहले तो जो क्लास इलेवेंथ को हम लोगों ने नहीं किया हुआ है, इलेवेंथ को भी हम लोग करेंगे बिजनेस स्टडी में, पूरा इलेवेंथ की बुक को हम लोग लिखेंगे। और उसमें याद आता है कि क्लास ट्वेल्थ, क्लास ट्वेल्थ से हम लोगों ने स्टार्ट किया हुआ है, फिर उसके बाद इलेवेंथ में करेंगे हम लोग। इलेवेंथ का ज़्यादातर हम लोगों को आता है, उसमें भी हम लोग करेंगे, एमसीक्यू करेंगे। तो इसमें जो हम आज से स्टार्ट करने वाले हैं वो आज से हम लोगों की क्लास नंबर एक रहने वाली है। और आप लोगों को इसी पर, यहीं पर, इसी चैनल पर आप लोगों को और भी क्लासें मिलती रहेंगी। और आप लोग देख सकते हैं प्लेलिस्ट में जाके कि हम लोगों ने कितनी क्लासें आप लोगों के लिए प्रोवाइड कर रखी हैं। अब बात आती है कि आज हम लोग करने क्या वाले हैं, तो आज हम लोग प्रबंध की प्रकृति और महत्व को जानेंगे, नेचर एंड नेचर के जो है nature and importance of management, प्रबंध की प्रकृति और महत्व को जानेंगे, उनसे संबंधित जो एमसीक्यू आते हैं और पूछे जा सकते हैं उन पर हम लोग बात करने वाले हैं।
तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। ये तो होगी इंट्रोडक्शन पार्ट की आप लोगों को इतना तो है, लेकिन हम लोग बिजनेस स्टडी में, इकोनॉमिक्स में या फिर accountancy में कोई भी सिलेबस हो, कोई भी अकाउंट, जैसे auditing है, auditing मैंने पूरी करवा दी है, आप लोग auditing की क्लास देख सकते हैं। सात या आठ क्लासों में मैंने auditing को कराया हुआ है। अगर आप लोग कहें कि और कराइए तो मैं और भी करा दे सकता हूँ, ठीक है, लेकिन उसके लिए आप लोगों को कमेंट करना पड़ेगा। प्लीज़ आप लोग कमेंट ज़रूर करें, अगर कोई क्लास चाहिए तो आप लोग ज़रूर कमेंट करें। अब हम लोग आगे चलते हैं और आगे क्वेश्चन नंबर को हम लोग पढ़ते हैं और क्वेश्चनों को सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन नंबर एक, क्वेश्चन नंबर एक में लिखा हुआ है कि प्रबंध की प्रकृति, प्रबंध की प्रकृति है, कैसी प्रकृति होती है? The nature of management is, कैसी होती है? जन्म, जन्मजात प्रतिभा के रूप में होती है, अर्जित प्रतिभा के रूप में होती है, जन्मजात प्रतिभा तथा अर्जित प्रतिभा दोनों के रूप में होती है, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो प्रबंधन की प्रकृति जो होती है वो कैसी होती है, नेचर पूछा गया है, प्रबंध का नेचर कैसा पूछा गया है, ठीक है। अब आप लोग कहेंगे कि डायरेक्ट एमसीक्यू, तो अगर डिटेल में क्लास करनी है तो डिटेल में क्लास हम लोग बाद में करेंगे। फिलहाल एग्जाम को देखते हुए हम लोगों ने जैसे एमपी की बात करें, एमपी टेट की बात करें, एमपी टेट में अभी अभी थोड़े दिनों बाद एमपी टेट का है, और bihar stet की बात करें तो bihar stet भी है। तो हम लोग इसीलिए एमसीक्यू कर रहे हैं कि आप लोगों को डिटेल क्लास हम लोग करवाएंगे, करवाएंगे ज़रूर, लेकिन जब ये, ये जो हो जाएगी, प्रैक्टिस हो जाएगी, इसके बाद हम लोग करेंगे डिटेल में क्लास, अगर समय बचेगा तो, ठीक है। तो प्रबंध की जो प्रकृति है वो कैसी होती है, तो प्रबंध की प्रकृति होती है जन्मजात प्रतिभा तथा अर्जित प्रतिभा दोनों की होती है, ठीक है, दोनों के रूप में हो सकती है। तो पहले का सी ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर दो, और क्वेश्चन नंबर दो में लिखा हुआ है कि प्रबंध की सामाजिक उत्तरदायित्व की प्रकृति में लागू होती हैं। प्रबंध की सामाजिक जो होती है, सामाजिक जो सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, उसमें मैनेजमेंट अप्लाई कहाँ पे होता है? क्रेता की सावधानी का नियम, विक्रेता की सावधानी का नियम, इन दोनों से में से कोई नहीं, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो प्रबंध की जो सामाजिक उत्तरदायित्व की बात आती है, जो उसमें कौन सी की आती है? बायर की आती है, सेलर की आती है, नन ऑफ की आती है, या फिर नन ऑफ these की आती है। तो इसका राइट आंसर है हम लोगों का कि प्रबंध की जो सामाजिक उत्तरदायित्व की प्रकृति होती है वो विक्रेता से संबंधित होती है, तो इसलिए वो बी ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा हुआ है क्वेश्चन नंबर थर्ड, और क्वेश्चन नंबर थ्री में लिखा हुआ है कि किसी भी देश के विकास में सबसे अधिक आवश्यक है, किसी भी देश के विकास में सबसे अधिक क्या आवश्यक है? भौतिक संसाधन, आर्थिक संसाधन, कुशल प्रबंधन, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो किसी भी देश का अगर विकास करना है तो उसको हम लोगों को सिस्टमेटिक ढंग से काम करना होगा, और सिस्टमेटिक ढंग की बात की जाती है तो वो मैनेजमेंट की बात की जाती है। तो हम लोग मैनेजमेंट की बात करेंगे तो वो सी ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा कि कुशल जो है, कुशल प्रबंध की बात की जाती है किसी भी देश के विकास के लिए।
ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा तीसरे का सी ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा हुआ है क्वेश्चन नंबर चार, और क्वेश्चन नंबर चार में लिखा हुआ है कि उच्च स्तरीय प्रबंध, उच्च स्तरीय प्रबंधक नियोजन पर अपने समय का भाग कितना व्यय करता है। ये क्वेश्चन एक बार यूपी tgt में भी पूछा गया था। ठीक है, तो उच्च स्तरीय प्रबंधक नियोजन पर अपने समय का भाग व्यय करता है, कितना भाग व्यय करता है नियोजन पर, प्लानिंग पर बनाने में, तो पैंतीस प्रतिशत अपने समय का, पचास प्रतिशत, पचहत्तर प्रतिशत या फिर इनमें से कोई नहीं। तो एक जो उच्च स्तरीय हायर लेवल मैनेजमेंट होता है वो इस जो अपना समय है उसका वो कितना समय जो है वो प्लानिंग पर स्पेंड करता है, ये पूछा गया है। तो इसका राइट आंसर है कि वो अपने समय का जो है वो, वो पैंतीस प्रतिशत जो है वो इस पर खर्च करता है, किस पर, नियोजन पर। इसका राइट आंसर है हम लोगों का ए ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा हुआ है क्वेश्चन नंबर पाँच। क्वेश्चन नंबर पाँच में लिखा हुआ है कि प्रबंध का सार है, प्रबंध का सार क्या है, समन्वय, संगठन, स्टाफिंग या फिर इनमें से कोई नहीं। प्रबंध का जो सार है वो पूछा गया है, प्रबंध का सार क्या है, तो प्रबंध का जो सार है वो आप लोगों को बताना है। प्रबंध का सार क्या है, तो प्रबंध का जो सार है वो समन्वय है। तो समन्वय की बात आती है कोऑर्डिनेशन, कोऑर्डिनेशन को हम लोग पढ़ेंगे, कोऑर्डिनेशन में भी डिटेल में करेंगे उसके बाद। नेक्स्ट में लिखा हुआ है, नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा हुआ है कि क्वेश्चन नंबर सिक्स में लिखा हुआ है कि प्रबंधक, प्रबंध उत्तरदायित्व का हस्तांतरण है क्योंकि इसमें डैश सम्मिलित है, मुद्रा का, मशीन का, मनुष्य का या सामग्री का। प्रबंध जो होता है वो प्रबंध उत्तरदायित्व का हस्तांतरण है, किसका हस्तांतरण है, इनमें से कौन सा, मतलब इसमें जो है खाली स्थान पे हम लोग क्या भरेंगे, मुद्रा का, मशीन का, मनुष्य का या फिर सामग्री का। प्रबंध उत्तरदायित्व का हस्तांतरण है क्योंकि इसमें जो है वो, तो इसका राइट आंसर है क्योंकि प्रबंध में जो है बात आती है मशीन की बात आती है, तो बी ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा हुआ है कि क्वेश्चन नंबर सेवन में लिखा हुआ है कि प्रबंधक का कर्मचारियों को सर्वाधिक प्रेरणा देने वाला कार्य है। सर्वाधिक जो प्रेरणा देता है वो कौन सा कार्य है कर्मचारियों को, तो प्रबंधक का, प्रबंध का, मैनेजमेंट का ऐसा कौन सा कार्य है जो कर्मचारियों को सर्वाधिक प्रेरणा देता है, मोटिवेशन करता है। तो स्टाफिंग, अभिप्रेरणा, संगठन या फिर इनमें से कोई नहीं। इंग्लिश हिंदी बोथ लैंग्वेज में क्वेश्चन लिखे हुए हैं, आप लोगों को कोई दिक्कत की बात नहीं है। इंग्लिश में पढ़ना चाहें तो इंग्लिश में भी आप लोग पढ़ सकते हैं। तो इसका राइट आंसर बताना है कि कर्म प्रबंध जो है वो कर्मचारियों को सर्वाधिक प्रेरणा देने का कार्य किसमें करता है, तो वो इसका राइट आंसर है हम लोगों का अभिप्रेरणा, मतलब मोटिवेशन। मोटिवेशन में जो है वो प्रबंध का कर्मचारियों को सर्वाधिक प्रेरणा देने वाला कार्य करता है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा हुआ है क्वेश्चन नंबर एट में लिखा हुआ है कि जॉर्ज आर टेरी के अनुसार प्रबंध के कार्य हैं। जॉर्ज आर टेरी के अनुसार प्रबंध के जो कार्य हैं वो कितने हैं? दो, चार, छः, इनमें से कोई नहीं। तो जॉर्ज आर टेरी के जो अनुसार जो हैं वो प्रबंध के कार्य चार हैं, ठीक है। तो इसका राइट आंसर है बी ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगर हम लोग नॉर्मल बात करें कि प्रबंध के कार्य जो होते हैं वो पांच कार्य होते हैं, ठीक है। पहला कार्य कौन सा होता है? तो पहला कार्य होता है हम लोगों का नियोजन। फिर कौन सा कार्य होता है? फिर होता है हम लोगों का संगठन। उसके बाद कौन सा कार्य होता है? तो उसके बाद होता है नियुक्तिकरण, नियुक्तिकरण। उसके बाद कौन सा कार्य होता है? तो उसके बाद होता है निर्देशन, डायरेक्शन जिसे बोलते हैं, निर्देशन। और लास्ट कार्य कौन सा होता है? तो वो कार्य होता है नियंत्रण। तो ये पांच कार्य जो होते हैं ये ज़्यादातर पूछे जाते हैं, इन्हीं में हम लोग डिटेल में भी इनको करेंगे। नियोजन के कार्य जो है, नियोजन में क्या-क्या होता है, संगठन में क्या-क्या होता है, इसे नियोजन को प्लानिंग बोलते हैं, संगठन को ऑर्गेनाइजेशन बोलते हैं, नियुक्तिकरण को स्टाफिंग बोलते हैं, निर्देशन को हम लोग डायरेक्शन बोलते हैं और नियंत्रण को कंट्रोलिंग बोलते हैं। तो ये पांच कार्य जो होते हैं इनको बताया गया, लेकिन जॉर्ज आर टेरी ने चार कार्य बताए हैं, उनको हम लोग डिटेल में करेंगे। उसके बाद नेक्स्ट, और नेक्स्ट में लिखा हुआ है कि कोटज और डोनेल के अनुसार प्रबंध के कार्य हैं पाँच, चार, तीन या फिर इनमें से कोई नहीं। कोटज एवं ओ डोनेल के अनुसार जो प्रबंध के जो कार्य हैं वो पूछे गए हैं कितने हैं, तो उनके अनुसार कार्य कितने हैं, तो उनके अनुसार कार्य पाँच हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें SP Education को। ऐसे ही आप लोगों को और वीडियो कम समय में आप लोगों को मिलती रहेंगी। हम लोगों का ये काम है कि हम लोग कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा आप लोगों को क्वेश्चन सॉल्व करवा सकें। आप लोगों के सामने जब क्वेश्चन आएंगे तो हो सकता है आप लोगों के सामने हो सकता है यही क्वेश्चन देखने को मिल सकता है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा हुआ है क्वेश्चन नंबर दस में लिखा हुआ है कि समन्वय स्थापित किया जाता है। समन्वय जो स्थापित किया जाता है वो कहाँ पर स्थापित किया जाता है? कोऑर्डिनेशन को हम लोग कहाँ पर स्थापित करते हैं, स्टैब्लिश करते हैं? उच्च स्तर के प्रबंध द्वारा, मध्यम स्तर के प्रबंध द्वारा, मतलब कि जो समन्वय है, कोऑर्डिनेशन जो है वो किसके द्वारा स्थापित किया जाता है? मध्यम स्तरीय प्रबंध के द्वारा, निम्न स्तरीय प्रबंध के द्वारा, या फिर इनमें से किसी के द्वारा नहीं, मतलब कि इनमें से किसी के द्वारा हम लोग में समन्वय को स्थापित नहीं करते हैं। तो इसका राइट आंसर आप लोगों को बताना है कि समन्वय जो स्थापित किया जाता है वो किसके द्वारा स्थापित किया जाता है, कौन से स्तर के द्वारा स्थापित किया जाता है, top level management, middle level management, lower level management या फिर नन ऑफ these. तो इसका राइट आंसर है हम लोगों का कि जो मैनेजमेंट की बात की जाती है, कोऑर्डिनेशन की बात की जाती है, वो टॉप लेवल की बात की करेंगे हम लोग तो ए ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, और नेक्स्ट में लिखा हुआ है क्वेश्चन नंबर 11, और 11 में लिखा हुआ है कि समन्वय है, कोऑर्डिनेशन है, कैसा है, ऐच्छिक है, आवश्यक है, अनावश्यक है, समय की बर्बादी है। तो कोऑर्डिनेशन जो है वो कैसा है, ऐच्छिक है, आवश्यक है, अनावश्यक है या फिर समय की बर्बादी करना है। तो समय समन्वय जो होता है वो कैसा होता है, वो आवश्यक होता है। क्यों आवश्यक होता है? अगर मान लो कि ये डिपार्टमेंट है, ठीक है, ये डिपार्टमेंट है, ये डिपार्टमेंट की बात करेंगे तो हम लोग, ये हम लोगों का क्या है, संगठन है, ये क्या है, ऑर्गेनाइजेशन है। अब इनमें अगर कोऑर्डिनेशन नहीं होगा तो ये आपस में कैसे काम करेंगे, ठीक है। तो कोऑर्डिनेशन होना बहुत आवश्यक है, ज़रूरी है, ठीक है। तो बी ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। डिटेल में करेंगे हम लोग जब करेंगे, अभी फिलहाल डिटेल इसलिए नहीं कर रहे क्योंकि समय के लिए, ठीक है। हमने डिटेल भी करेंगे और साथ में आप लोगों को बहुत अच्छी तरीके से समझाएंगे भी, ठीक है, अपनी भाषा में, ठीक है। क्वेश्चन में नेक्स्ट में लिखा हुआ है कि समन्वय स्थापित किया जाता है, समन्वय स्थापित करते हैं हम लोग, कोऑर्डिनेशन इज एस्टैब्लिश, समूहों के मध्य किसमें स्थापित करते हैं, कहाँ मध्य, कहाँ पे हम लोग करते हैं समन्वय जो होता है उसमें हम लोग कहाँ पे ज़रूरत पड़ती है हम लोगों को कोऑर्डिनेशन की। तो कोई भी टीम हो, कोऑर्डिनेशन नहीं होगा तो जीत जाएगी, नहीं जीत जाएगी ना, क्योंकि आपस में कोऑर्डिनेशन बहुत ज़रूरी होना चाहिए। कोऑर्डिनेशन नहीं होगा तो आप लोग नहीं जीत सकते, ठीक है। जैसे मान लो कि पांच सब्जेक्ट हैं हम लोगों के, इंटर की बात करें, पांच सब्जेक्ट हैं, अगर आपस में इनमें कोऑर्डिनेशन नहीं होगा, कोऑर्डिनेशन नहीं होगा तो हम लोग क्या परसेंटेज अच्छी ला पाएंगे, नहीं ला पाएंगे। अगर अंग्रेजी, अंग्रेजी की बात करें, अंग्रेजी हम लोगों को अच्छी लगती है या फिर हिंदी अच्छी लगती है तो और सब्जेक्ट भी देखने पड़ेंगे। तो इनमें आपस में कोऑर्डिनेशन होना बहुत ज़रूरी है, किसी भी, किसी भी काम में हो कोऑर्डिनेशन होना बहुत ज़रूरी है। कोऑर्डिनेशन नहीं होगा तो काम खराब है। तो समन्वय स्थापित किया जाता है समूहों के मध्य, बिल्कुल स्थापित किया जाता है। विभागों के मध्य, डिपार्टमेंट के बिटवीन बिल्कुल है। प्रबंध एवं कर्मचारियों के मध्य बिल्कुल है। उपयुक्त सभी, तो बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा हुआ है क्वेश्चन नंबर तेरह में लिखा हुआ है कि प्रबंध के कितने स्तर हैं, प्रबंध के जो हैं कितने स्तर हैं। मैंने अभी आप लोगों को बताया है कि एक होता है हम लोगों का उच्च स्तर, उच्च स्तर, एक होता है हम लोगों का मध्य स्तर, मध्य स्तर, और एक होता है हम लोगों का निम्न स्तर, निम्न स्तर। तो ये तीन स्तर होते हैं हम लोगों के। स्टेजेस की बात की जाती है तो लेवल्स की बात की जाती है तो कितनी होती हैं? चार, तीन, दो, एक। तो प्रबंध के कितने स्तर होते हैं? तो प्रबंध के जो स्तर होते हैं वो कितने होते हैं? तीन होते हैं। ठीक है, अब बात आती है नेक्स्ट में, और नेक्स्ट में लिखा हुआ है प्रबंध है, मैनेजमेंट इज, कला है, विज्ञान है, कला और विज्ञान दोनों है, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो मैनेजमेंट क्या है? कला है, विज्ञान है, कला और विज्ञान दोनों है, बोथ है, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो आप लोगों ने भी इसका राइट आंसर लगा लिया होगा, क्योंकि ये क्वेश्चन बहुत बार रिपीटेड है और बहुत बार आप लोगों को देखने को भी मिल गया होगा कि सांख्यिकी में क्या पूछा जाता है, सांख्यिकी क्या है, कला और विज्ञान दोनों है। तो इसी प्रकार से प्रबंध भी जो है वो कला और विज्ञान दोनों है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा हुआ है क्वेश्चन नंबर पंद्रह में लिखा हुआ है कि प्रबंध का सामाजिक उत्तरदायित्व तो है, किसके प्रति है? सभी के प्रति, केवल कर्मचारी के प्रति, सरकार के प्रति, या फिर केवल उपभोक्ता के प्रति। प्रबंध का सामाजिक उत्तरदायित्व किसके प्रति है? तो मेरे हिसाब से जो है तो ए ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर होना चाहिए। तो आप लोगों ने बिल्कुल सही आंसर लगाया है कि प्रबंध का जो सामाजिक उत्तरदायित्व है वो सभी के प्रति होना चाहिए, कर्मचारी के प्रति भी होना चाहिए, सरकार के प्रति भी होना चाहिए और उपभोक्ता के प्रति भी होना चाहिए, कंज्यूमर के प्रति। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा हुआ है कि क्वेश्चन नंबर सोलह में लिखा हुआ है कि प्रबंध कला है। प्रबंध कला है, कैसी कला है? स्वयं कार्य करने की कला है? नहीं। दूसरों से काम लेने की कला है? बिल्कुल। स्वयं काम करने एवं दूसरों से काम ले काम लेने दोनों की कला है। ये बात बिल्कुल सही है कि प्रबंध जो है वो कैसा है? प्रबंध जो है वो स्वयं काम करने और दूसरों से काम लेने की एक कला है। मैनेजमेंट जो है वो स्वयं तो काम करते ही हम लोग, और उसमें दूसरों से काम कैसे लिया जाता है ये हम लोगों को कैसे करना है, ये मैनेजमेंट में होता है, ये मैनेजमेंट हमें सिखाता है। तो सी ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा हुआ है कि क्वेश्चन नंबर सत्रह में लिखा हुआ है कि प्रबंध एक पेशा है। प्रबंध एक पेशा है, यह कथन है, किसने कहा है? जॉर्ज आर टेरी, अमेरिकन प्रबंध एसोसिएशन ने, हेनरी फ्योल साहब ने, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो प्रबंध एक पेशा है, ये बात किसने कही थी? तो ये बात जो कही थी वो अमेरिकन एसो प्रबंध एसोसिएशन की बात है, अमेरिकन मैनेजमेंट एसोसिएशन की बात है कि प्रबंध एक कैसा है, प्रबंध एक पेशा है।
और नेक्स्ट में और लास्ट आज का हम लोगों का क्वेश्चन है कि आज की क्लास का हम लोगों का आखिरी क्वेश्चन है कि प्रबंध व्यक्तियों का विकास ना तो वस्तुओं का निर्देशन, यह कथन किसका है? प्रबंध व्यक्तियों का विकास है ना कि वस्तुओं का निर्देशन, ये कथन किसका है? Lawrence A Appley, R C Davis, Keith एवं गुबलिन, या फिर जॉर्ज आर टेरी। तो ये बात किसकी है? तो इसका राइट आंसर है हम लोगों का लॉरेंस ए एप्ले। ये बात किसने कही थी? लॉरेंस ए एप्ले ने। तो आज के हम लोगों ने प्रबंध की जो नेचर की बात करें, प्रबंध की प्रकृति एवं महत्व की बात करते हैं हम लोगों ने, आज हम लोगों ने 18 क्वेश्चन किए हैं। अगर अगली क्लास में हम लोग और भी करेंगे क्वेश्चन और क्रम से हम लोग करने वाले हैं। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल SP Education को ज़रूर सब्सक्राइब करें। आप लोगों के लिए ऐसे ही वीडियो कॉमर्स से रिलेटेड मैं और आपको लोगों के लिए लाता रहूँगा। बस आप लोगों को चैनल को सब्सक्राइब करना है SP Education. आज की क्लास के लिए thank you, thank you for watching.